हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब। मैं नेहा राजवंशी क्लास ट्वेल्थ की आज की हमारी इस इंग्लिश क्लास में आप सबका स्वागत करती हूँ। तो बच्चों, हम Vistas बुक का चैप्टर सेवन पढ़ रहे थे जिसका नाम है Evans tries an O level. तो बच्चों, अब तक हमने स्टोरी में पढ़ा है कि इवेंस जो कि एक प्रिजनर है जो कि बार बार जेल से भागने की कोशिश करता है, वो जर्मन लैंग्वेज का ओ लेवल का एग्ज़ाम देना चाहता है, लेकिन ये एग्ज़ाम वो एक्चुअल में नहीं देना चाहता। ये सिर्फ एक प्लान है उसका फिर से जेल से भागने के लिए। और इस प्लान में बहुत सारे फ्रेंड्स हैं जो कि उसका साथ दे रहे हैं, जो कि उसको जर्मन सिखाने के लिए जेल में आया करते थे। वो भी एक्चुअल में जर्मन टीचर नहीं थे, बल्कि वो भी इवेंट के फ्रेंड था जो कि इस प्लान में इवेंट्स के साथ था। और जो इन्विजिलेटर बन के आया है मैकलेरी, वो भी रियल मैकलेरी नहीं है। रियल मैकलेरी अपने फ्लैट में बंधक बना हुआ है और ये भी इवेंट्स का एक फ्रेंड है जो कि मैकलेरी बन के जेल में आया है एज ए इन्विजिलेटर। और बच्चों, बिल्कुल पूरी प्लानिंग के साथ इवेंट्स बिल्कुल रेडी है। जो गवर्नर है वो बहुत प्रिकॉशन ले रहे हैं, एक एक चीज़ के बारे में वो एक्स्ट्रा ध्यान दे रहे हैं, एक्स्ट्रा केयरफुल हैं। इसके बावजूद भी वो बिल्कुल भी उनको जरा सा भी डाउट नहीं है इस बारे में कि इवेंट्स क्या प्लानिंग कर रहा है, कितने लोगों को उसने अपने प्लान में इन्वॉल्व कर रखा है। और बच्चों, लास्ट में हमने पढ़ा था कि एग्जाम स्टार्ट होने वाला है और जो स्टीफेंस है, जो प्रिजन ऑफिसर है, वो भी सेल में है, लेकिन इवेंट्स उनको बाहर भेजना चाहता है क्योंकि उसके माइंड में अभी भी कुछ प्लान है जो कि स्टीफेंस के सामने वो नहीं कर पाएगा। तो वो नहीं चाहता था कि स्टीफेंस एग्जाम के टाइम में सेल में रहे, वो कैसे भी करके स्टीफेंस को बाहर भेजना चाहता था। तो उसने मैकलेरी से पूछा था कि क्या ये पूरे टाइम यहीं रहेगा और अगर ये यहीं मेरे सिर पे खड़ा रहेगा तो मैं अपने एग्जाम पे कॉन्सेंट्रेट कैसे करूंगा। और जबकि उसको कॉन्सेंट्रेशन अपने एग्जाम पे नहीं देना था बल्कि अपने प्लान को वर्कआउट करना था, इसीलिए वो स्टीफेंस को सेल से बाहर भेजना चाहता था। तो बच्चों, अब आगे और क्या होता है हम जानेंगे, चलिए स्टार्ट करते हैं। The governor reached for the phone. तो बच्चों, हमने पढ़ा था कि उस सेल में गवर्नर ने एक माइक्रोफोन लगा रखा था जिसकी वजह से सेल में होने वाली सारी बातें वो सुन सकते थे। तो गवर्नर ने भी ये बातें सुनी जब इवेंस ने मैकलरी से पूछा था कि क्या ये यहीं रहेगा। मैकलरी ने कहा था मुझे नहीं पता, और स्टीफेंस ने कहा था कि हाँ मैं यहीं रहूँगा क्योंकि जैक्सन ने मुझे स्ट्रिक्ट इंस्ट्रक्शन दिए हैं कि पूरे टाइम मैं यहीं रहूँ, पूरे टाइम मैं तुम पे नज़र रखूँ। तो ये सारी बातें गवर्नर सुन रहे थे। तो सारी बातें सुनने के बाद गवर्नर क्या करते हैं, जो फोन था उनके रूम में लगा हुआ था उस फोन तक वो जाते हैं। Jackson, ah good, get Stephens out of the cell, will you, I think we are perhaps overdoing things. तो गवर्नर जब सारी बातें सुनते हैं तो उनको लगता है कि हाँ सही है, स्टीफेंस अगर सेल में रहेगा तो शायद सच में इवेंट्स प्रॉपरली अपना एग्जाम पे फोकस नहीं कर पाएगा। तो गवर्नर किसको फ़ोन करते हैं, वो जैक्सन को फ़ोन करते हैं और कहते हैं कि जैक्सन, जो स्टीफेंस है सेल के अंदर, तुम उसे सेल से बाहर बुला लो आगे वो कहते हैं कि मुझे लगता है कि हम शायद कुछ ज़्यादा ही प्रिकॉशन दे रहे हैं, शायद हम कुछ ज़्यादा ही प्रिकॉशन ले रहे हैं, हम ओवर रिएक्ट कर रहे हैं, हम चीज़ों को ओवर do कर रहे हैं, हमें इतना ज़्यादा भी ध्यान नहीं देना चाहिए, इतनी ज़्यादा चिंता भी हमें नहीं करनी चाहिए, एक नॉर्मल एग्ज़ाम है और इतनी सिक्योरिटी है, इवेंट्स कैसे भागेगा। तो ठीक है, अगर वो चाहता है कि स्टीफेंस, अ, सेल से बाहर रहे तो तुम स्टीफेंस को सेल से बाहर ले आओ। एज यू विश सर। तो जैक्सन इस बारे में कहता है कि ठीक है सर, जैसा आप कहें, आपने पहले ऑर्डर दिया था कि स्टीफेंस अंदर रहेगा इसलिए वो अंदर था, अब अगर आप चाहते हैं कि वो सेल से बाहर रहे तो ठीक है, जैसा आप कह रहे हैं वैसा ही मैं करूँगा। The governor heard the exchanges in the cell, heard the door clang once more and heard McLeary announce that the examination had begun at last. तो फिर जैक्सन सेल में जाते हैं, सेल में जाके वो स्टीफेंस को बताते हैं कि तुम्हें सेल से बाहर आना है, बाहर बैठ के तुम्हें वॉच रखनी है। तो ये जो सारी बातें थी, ये जो सारे एक्सचेंज थे डायलॉग्स के, जो सारी बातें हुई थी, ये सारी बातें भी गवर्नर सुनते हैं उस माइक्रोफोन की हेल्प से। और फिर वो ये भी सुनते हैं कि जो सेल का डोर था वो फिर से क्लैंग होता है, फिर से आवाज़ के साथ में बंद होता है। तो स्टीफन जो है वो सेल से बाहर आ गए हैं, बाहर आके उन्होंने फिर से डोर क्लोज कर दिया था, तो उसकी भी आवाज़, अ, गवर्नर ने सुनी। और फिर उन्होंने सुना कि फाइनली अब मैकलेरी ने अनाउंस कर दिया था, जो एक नकली मैकलेरी बन के आया हुआ था वहाँ पे, जो इन्विजिलेटर का रोल प्ले कर रहा था, उस मैकलेरी ने फाइनली अनाउंस कर दिया था कि अब एग्जामिनेशन जो है वो स्टार्ट हो रहा है। तो ये सारी बातें गवर्नर अपने रूम में बैठ के सुन रहे थे। It was 9:25 AM and there was a great calm. तो बच्चों फाइनली एग्जाम स्टार्ट हुआ, थोड़ा लेट स्टार्ट होता है, फाइनली एग्जाम स्टार्ट होता है 9:25 पे। और जब एग्जाम स्टार्ट हो चुका है तो अब उस पूरे सेल में पूरी तरह से शांति थी, साइलेंस था। जो मैकलेरी था वो भी बिल्कुल चुप था और इवेंट्स भी बिल्कुल चुप था, दोनों बिल्कुल चुप थे, सेल में से कोई भी आवाज़ नहीं आ रही थी। At 9:40 a.m., the examination board rang, rang through and the assistant secretary with special responsibility for modern languages asked to speak to the governor. तभी क्या होता है, 9:45, अ, 9:40 का जब टाइम होता है मॉर्निंग का, तो उस समय क्या आता है, एक फ़ोन कॉल आता है। कहाँ से? जो एग्जामिनेशन बोर्ड था वहाँ से एक फ़ोन कॉल आता है और उसमें कौन बात कर रहे होते हैं, जो असिस्टेंट सेक्रेटरी थे जिनके पास स्पेशल रेस्पॉन्सिबिलिटी भी थी मॉडर्न लैंग्वेजेस के बारे में, उनका फ़ोन आता है। और वो फ़ोन पे क्या करते हैं, उनको बात करनी थी किससे, गवर्नर से। तो जो प्रिजन के गवर्नर हैं उनके लिए फ़ोन आता है, एग्जामिनेशन बोर्ड के जो असिस्टेंट सेक्रेटरी थे उनका कॉल आता है और वो गवर्नर से बात करना चाहते थे।
The examination had already started, no doubt, a, a quarter of an hour ago, yes. तो वो क्या पूछते हैं? वो पूछते हैं कि एग्ज़ाम स्टार्ट हो चुका है क्या? जो टाइम था शेड्यूल टाइम वो तो हो चुका है, तो क्या अब एग्ज़ाम स्टार्ट हो चुका है? तो इस ये सुन के गवर्नर क्या कहते हैं? वो कहते हैं यस, एग्ज़ाम स्टार्ट हो चुका है। और स्टार्ट हुए हुए कितना टाइम हो गया है? A quarter of an hour. Quarter of an hour का क्या मतलब होता है? क्वार्टर कहते हैं वन फोर्थ पार्ट। तो वन आवर का वन फोर्थ क्या होता है? वन आवर में कितने मिनट्स होते हैं? सिक्सटी मिनट्स होते हैं। तो सिक्सटी मिनट्स का वन फोर्थ मीन्स फिफ्टीन मिनट्स। तो गवर्नर कहते हैं कि फिफ्टीन मिनट्स पहले एग्जाम स्टार्ट हो चुका है। Well, there was a correction slip which some fool had forgotten to place in the examination package. Very brief. Could the governor please? तो आगे जो फोन आया था असिस्टेंट सेक्रेटरी का, वो आगे क्या कहते हैं? वो कहते हैं कि अच्छा फ़ोन इसलिए किया था मैंने क्योंकि एक करेक्शन स्लिप थी, यानी जो क्वेश्चन पेपर इवेंट्स के लिए आया था ओ लेवल एग्जाम का, उस एग्जाम में उस क्वेश्चन पेपर में कुछ करेक्शन करवाना था। तो वो कहते हैं कि एक करेक्शन स्लिप थी जो कि इस पेप-, इस पेपर का जो पैकेज था उसमें हमें रखनी थी, लेकिन ये काम किसी एक व्यक्ति को दिया गया था और वो बेचारा मूर्ख था और वो रखना भूल गया। तो सेक्रेटरी कहते हैं कि एक करेक्शन स्लिप थी जिसे इस एग्जामिनेशन पैकेज में रखा जाना था, लेकिन एक मूर्ख इसे रखना भूल गया है। आगे वो कहते हैं कि ये बहुत छोटा सा करेक्शन है, एक करेक्शन है जो कि उस पेपर में करवाना है, कुछ मिसप्रिंट हो गया है, कुछ गलत वर्ड्स उसमें प्रिंट हो गए हैं, तो उसे हमें करेक्ट करवाना है। और एक करेक्शन स्लिप हम पहले से प्रिपेयर्ड थे आपको देने के लिए, लेकिन गलती से जिसको हमने ड्यूटी दी थी वो इसको गलती से रखना भूल गया है। आगे वो कहते हैं कि ये छोटा सा करेक्शन है, तो वो पूछते हैं कि क्या गवर्नर ये करेक्शन करवा देंगे, जो करेक्शन है उस क्वेश्चन पेपर में करवाना है वो हम रखना भूल गए हैं स्लिप, तो क्या हम आपको अब बता दें और आप वो करेक्शन क्या करवा देंगे। Yes, of course, I will put you straight through to Mr. Jackson in D wing. Hold the line a minute. तो गवर्नर कहते हैं हाँ बिल्कुल, अगर क्वेश्चन पेपर में करेक्शन करवाना है तो डेफिनेटली हम करवा देंगे। आगे वो कहते हैं कि जो टेलीफोन लाइन है अब वो लाइन मैं डायरेक्ट कनेक्ट कर देता हूँ किसके पास, मिस्टर जैक्सन के पास, जो कि डी विंग में ही मौजूद हैं। तो गवर्नर कहते हैं कि हाँ डेफिनेटली करेक्शन अगर करवाना है तो हम करवा देंगे। तो फिर वो टेलीफोन लाइन कनेक्ट कर देते हैं उस टेलीफोन लाइन से जो कि डायरेक्ट मिस्टर जैक्सन के पास जा रही थी, जो कि डी विंग में ही मौजूद थे। Hold the line a minute, वो कहते हैं आप एक मिनट होल्ड करो, मैं लाइन कनेक्ट करवा रहा हूँ, मिस्टर जैक्सन डायरेक्ट आपसे बात कर लेंगे। Was this the sort of thing the governor had feared? तो बच्चों गवर्नर ने लाइन कनेक्ट करवा दी है, मिस्टर जैक्सन को डायरेक्ट कनेक्ट कर दिया है। लेकिन उसके बाद गवर्नर के माइंड में फिर से डाउट्स आ रहे हैं। अब वो सोच रहे हैं कि क्या ये जो फ़ोन कॉल आया है ये एक्चुअल में एग्जामिनेशन बोर्ड से आया है या फिर ये कोई फेक कॉल है, ये कोई फेक सेक्रेटरी है जो कि बात कर रहा है। तो उनके मन में आता है कि क्या सच में कुछ ऐसा हो रहा है जिसके बारे में मुझे डरना चाहिए, जिसके बारे में मुझे डाउट करना चाहिए। तो बच्चों जो गवर्नर हैं वो इवेंट्स का बैकग्राउंड बहुत अच्छे से जानते हैं और वो बिल्कुल भी चांस नहीं लेना चाहते। वो भी मन में बहुत ज़्यादा टेंस्ड है कि इवेंट्स कहीं फिर से भाग ना जाए, तो इसीलिए एक एक चीज़ को वो एक्स्ट्रा प्रिकॉशन के साथ देख रहे हैं, एक्स्ट्रा केयरफुल हैं वो एक एक चीज़ के बारे में। तो जो फ़ोन कॉल आता है तो उनके मन में फिर से डाउट आता है कि क्या ये फ़ोन कॉल रियल है या फिर ये फेक है, ये कोई ऐसा प्लान है जो कि इवेंट्स को हेल्प कर रहा है यहाँ से भागने के लिए। Was the phone call a fake, some signal, some secret message? तो गवर्नर के माइंड में आता है कि कहीं ये फ़ोन कॉल फेक तो नहीं है, नकली तो नहीं है, किसी व्यक्ति ने ऐसे तो नहीं फ़ोन कर दिया, वो एक्चुअल में असिस्टेंट सेक्रेटरी ना हो, ये फ़ोन कॉल एग्जामिनेशन बोर्ड से ना आया हो, बल्कि किसी और ने ये फ़ोन किया हो, इस फ़ोन के द्वारा कोई व्यक्ति सिग्नल पहुंचाना चाहता है इवेंट्स तक या फिर कोई सीक्रेट मैसेज कोई पहुंचाना चाहता है इवेंट्स तक। तो गवर्नर के मन में डाउट आता है कि ये फ़ोन कॉल क्या सच है, रियल है या फिर ये फेक है। But he could check on that immediately. तो गवर्नर सोचते हैं कि अगर मुझे डाउट हो रहा है तो इस डाउट को मैं कंफर्म कर सकता हूँ, मैं चेक कर सकता हूँ तुरंत कि ये फ़ोन कॉल क्या सच में एग्जामिनेशन बोर्ड से आया है या फिर कोई फेक कॉल है। He dialed the number of the examination board. तो कंफर्म करने के लिए गवर्नर क्या करते हैं, वो अपने फ़ोन से वापस से डायल करते हैं। कौन सा नंबर? एग्जामिनेशन बोर्ड का नंबर वो डायल करते हैं। But heard only the staccato beeps of a line engaged. लेकिन उन्हें क्या सुनाई देता है, जब वो डायल करते हैं तो उनको पता चलता है कि जो लाइन है, जो नंबर है एग्जामिनेशन बोर्ड का, वो अंगेज आ रहा था, वो बिजी आ रहा था और उन्हें सिर्फ स्कैटेटो बीप्स सुनाई देती हैं। स्कैटेटो कहते हैं म्यूजिकल, तो केवल म्यूजिकल बीप्स की आवाज़ें उन्हें सुनाई देती हैं। तो वो समझ जाते हैं कि जो नंबर है एग्जामिनेशन बोर्ड का वो इस समय एंगेज है, इस समय वो बिजी है। But then the line was engaged, wasn't it? तो वो सोचते हैं कि लाइन तो एक्चुअल में बिजी है, एंगेज है, यानी कि वो चेक करना चाहते थे कि क्या फ़ोन सच में एग्जामिनेशन बोर्ड से ही आया है। तो उन्होंने एग्जामिनेशन बोर्ड के नंबर पे कॉल किया तो उस समय लाइन बिजी आ रही थी। तो उन्होंने सोचा कि हाँ सच में लाइन तो इस समय बिजी ही है, क्योंकि इस नंबर को इसकी जो है वो बातें हो रही है कहाँ, मिस्टर जैक्सन से। यानी कि जो गवर्नर थे उन्होंने क्या किया था, उस कॉल को डाइवर्ट कर दिया था, कनेक्ट कर दिया था मिस्टर जैक्सन की कॉल से। तो वो वापस जब उस नंबर पे डायल करते हैं और वो लाइन बिजी आ रही है तो वो सोचते हैं कि हाँ सच में फ़ोन यहीं से आया है, क्योंकि फ़ोन सच में अभी बिजी है, मिस्टर जैक्सन की बातें चल रही है।
Yes, not very intelligent that. तो वो सोचते हैं कि हाँ सच में फ़ोन बिजी है, सच में फ़ोन सही है, सच में ये एग्जामिनेशन बोर्ड से ही फ़ोन आया है। तो वो कहते हैं कि उनका जो डाउट था वो ज़्यादा इंटेलिजेंस उन्होंने अपनी शो नहीं की, ज़्यादा उन्होंने बुद्धिमत्ता अपनी शो नहीं की ये डाउट करके, क्योंकि फ़ोन बिल्कुल सही था, सच में एग्जामिनेशन बोर्ड से ही फ़ोन आया था। 2 minutes later, he heard some whispered communications in the cell and then McLeary's broad Scots voice. तो जब वो फ़ोन रख देते हैं उसके 2 मिनट के बाद फिर से जो रिसीवर था जहाँ से उनको आवाज़ें आ रही थी, उस सेल में होने वाली सारी बातचीत वो सुन रहे थे, तो फिर से उन्हें आवाज़ आती है सेल में से, उन्हें आवाज़ आती है कि कोई विस्पर यानी धीरे-धीरे बोल रहा है। तो धीरे-धीरे कम्युनिकेशन करने की, धीरे-धीरे बातचीत करने की उन्हें आवाज़ आती है। और फिर बाद में मैकलेरी की आवाज़ सुनाई देती है। और मैकलेरी की आवाज़ कैसी थी, उनका जो एसेंट था वो स्कॉट्स था। स्कॉट्स यानी जो स्कॉटलैंड के लोग होते हैं वो जिस तरह से इंग्लिश बोलते हैं, उनका जो एक्सेंट होता है उस एक्सेंट में मैकलेरी बात कर रहे थे और काफ़ी ब्रॉड यानी काफ़ी हैवी, काफ़ी भारी उनकी आवाज़ थी। तो इस तरह से स्कॉटिश लैंग्वेज में स्कॉटिश जो एसेंट होता है उसमें वो बात कर रहे थे। तो मैकलेरी ने क्या कहा, Will you please stop writing a wee while, Mr. Evans, and listen carefully? Candidates offering German 0211 should note the following correction. तो जो करेक्शन स्लिप थी जो कि एग्जामिनेशन बोर्ड के सेक्रेटरी ने किसको दी थी, मिस्टर जैक्सन को दी थी। तो जैक्सन ने फ़ोन पे नोट करने के बाद वो लाके मैकलेरी को दे दिया और मैकलेरी जो है वो इन्विजिलेटर है तो उन्हें करेक्शन करवाना है। तो अब वो करेक्शन करवा रहे थे इवेंस को। तो मैकलेरी ने क्या कहा, उन्होंने कहा कि मिस्टर इवेंस क्या आप कुछ समय के लिए लिखना छोड़ सकते हो, आप जो अपना पेपर सॉल्व कर रहे हो आप एक मिनट के लिए आप लिखना बंद कर दो और केयरफुली सुनो, ध्यान से सुनो, जो मैं आपको करेक्शन करवा रहा हूँ उस करेक्शन को आप ध्यान से अपने पेपर में नोट करो, उसको सुन के उसके अकॉर्डिंग आप करेक्शन करो। आगे वो कहते हैं कि जो ये एग्ज़ाम दे रहे हैं जर्मन लैंग्वेज का, उन सारे कैंडिडेट्स को ये करेक्शन करना है। जो आपका पेपर है 0211 उसमें जो करेक्शन है वो करेक्शन आप सबको करना है। तो वो करेक्शन करवाते हैं। On page 3, line 15, the fourth word should read golden, not golden, and the whole phrase will therefore read Zum Goldenen Löwen, not Jump Golden Löwen. I will repeat that. तो वो क्या करेक्शन था, मैकलेरी करेक्शन कराते हैं कि जो आपके क्वेश्चन पेपर का थर्ड पेज है उसमें जो 15 नंबर की लाइन है उस लाइन का जो फोर्थ वर्ड है उस वर्ड में जो गोल्डनन लिखा, जो गोल्डन लिखा हुआ है उसकी जगह आपको क्या करना है, गोल्डनन करना है। यानी कि उस वर्ड को आप गोल्डनन पढ़ के करके आप रीड करोगे, ना कि गोल्डन। आगे वो कहते हैं कि इसी तरह से जो पूरा फ्रेज है, आगे जो पूरा पैराग्राफ है, ये इसी तरह से आपको रीड करना है। आपको रीड करना है जम गोल्डन लोवेन, यानी कि उस पेपर में लिखा हुआ था जम गोल्डन लोवेन, तो वो कहते हैं कि जम गोल्डन लोवेन की जगह आपको पूरे पैराग्राफ में जम गोल्डन लोवेन ही रीड करना है। फिर वो कहते हैं कि मैं फिर से इस बात को रिपीट कर दूंगा कि क्या करेक्शन है, आप अच्छे से सुनो, ध्यान से सुनो और ये करेक्शन आप अपने क्वेश्चन पेपर में कर लो। तो बच्चों गवर्नर के मन में डाउट भी आया था, उन्होंने रीअश्योर भी किया और उन्होंने रीचेक भी किया, पर बच्चों फिर भी गवर्नर पकड़ नहीं पाए। ये सच में एक फेक कॉल थी और ये भी इवेंट्स के प्लान का ही एक पार्ट थी। और ये जो करेक्शन स्लिप था ये भी सिर्फ इसीलिए आया था, इवेंट्स को आगे अब क्या करना है, यहाँ से कैसे भागना है, भागने के बाद क्या करना है, वो सारी इंफॉर्मेशन इस करेक्शन स्लिप के द्वारा इवेंट्स तक पहुंचाई गई थी। और गवर्नर ने डाउट करते हुए भी वो बिल्कुल नहीं पकड़ पाते हैं और इवेंट्स तक फिर से सारी इंफॉर्मेशन पहुंच जाती है कि आगे प्लान में उन्हें क्या करना है। तो जो करेक्शन स्लिप के थ्रू मैसेज दिया था मैकलेरी ने, ये एक्चुअल में इवेंट्स के लिए एक इंफॉर्मेशन थी। The governor listen and smile. तो ये सारी बातें गवर्नर सुन रहे थे अपने रूम में बैठ के, तो ये पूरी बातें सुनने के बाद वो स्माइल करते हैं। He had taken German in the sixth form himself and he remembered all about the agreements of adjectives. तो बच्चों जो गवर्नर हैं उन्हें भी जर्मन लैंग्वेज आती थी। जब वो क्लास सिक्स्थ में थे तब उन्होंने जर्मन लैंग्वेज अडॉप्ट की थी। वो तो वो सारी बातें याद करते हैं कि जर्मन लैंग्वेज में क्या-क्या चीज़ें थी, जो जर्मन लैंग्वेज की ग्रामर होती है वो कैसी होती है, तो उन्हें सारे रूल्स याद आ जाते हैं कि जर्मन लैंग्वेज के जो एडजेक्टिव्स होते हैं वो किस एग्रीमेंट में लिखे जाते हैं, क्योंकि वो खुद भी जर्मन लैंग्वेज जानते थे, उन्होंने पढ़ रखी थी स्कूल में, तो उन्हें खुद भी याद आ जाती है कि जर्मन लैंग्वेज किस तरह से लिखी जाती है, क्या रूल्स होते हैं, जो एडजेक्टिव्स का एग्रीमेंट होता है वो किस तरह से लिखे जाते हैं, वो सारी चीज़ें वो उनके माइंड में फिर से रिकॉल हो जाती हैं। And so did McLeary. By the sound of things, for the minister's pronunciation was most impressive. और इसी तरह से जो मैकलेरी थे वो भी जर्मन लैंग्वेज जानते थे, तो उन्हें भी सारी बातें, सारे रूल्स जो थे वो ग्रामर के पता थे। और वो जो मिनिस्टर थे यानी कि जो मैकलेरी थे, उनका जो प्रोनाउंसिएशन था जर्मन लैंग्वेज का, वो जिस तरह से जर्मन लैंग्वेज को बोल रहे थे, जिस तरह से उसको प्रोनाउंस कर रहे थे, उनका जो प्रोनाउंसिएशन था वो, अ, गवर्नर को बहुत ही इम्प्रेसिव लग रहा। उन्हें लगा कि ये कितनी अच्छे जर्मन बोलते हैं, कितने अच्छे तरह से एक एक वर्ड का प्रोनाउंसिएशन कर रहे हैं। ये चीज़ गवर्नर को बहुत ही इम्प्रेसिव लगी। But what about Evans? He properly didn't know what an adjective was. तो गवर्नर आगे सोचते हैं कि मुझे भी जर्मन लैंग्वेज आती है, मुझे भी बेसिक रूल्स पता है, और जो मैकलेरी हैं वो भी जर्मन लैंग्वेज जानते हैं, उनका प्रोनाउंसिएशन कितना अच्छा है जर्मन लैंग्वेज का। आगे वो सोचते हैं कि लेकिन इवेंस का क्या, वो तो कुछ ही महीनों से जर्मन लैंग्वेज सीख रहा है और उसे तो शायद पता भी नहीं कि जर्मन लैंग्वेज में जो एडजेक्टिव्स होते हैं वो किस तरह से लिखे जाते हैं, क्या रूल्स होते हैं, इन सब के बारे में तो अभी इवेंट्स को पता ही नहीं है।
The phone rang again. इसके बाद बच्चों एक बार फ़ोन वापस बजता है और वहाँ का प्रिजन का फ़ोन। द मजिस्ट्रेट्स कोर्ट, और इस बार फ़ोन कहाँ से आता है? मजिस्ट्रेट कोर्ट से फ़ोन आता है। They needed a prison van and a couple of prison officers. और क्यों फ़ोन आता है? जो मजिस्ट-, मजिस्टर्स का कोर्ट था उनको वहाँ से फ़ोन आता है और वो अपनी रिक्वायरमेंट बताते हैं। वो कहते हैं कि हमें एक प्रिजन वैन चाहिए और कुछ प्रिजन ऑफिसर्स हमें चाहिए रिमांड केस, क्योंकि एक रिमांड केस था उसके लिए उन्हें एक वैन चाहिए थी और कुछ ऑफिसर्स चाहिए थे। तो बच्चों जो मजिस्ट्रेट होते हैं, मजिस्ट्रेट के सामने प्रिजनर को लाया जाता है तो वैन में लाया जाता है और उसके सिक्योरिटी के लिए कुछ प्रिजन ऑफिसर्स भी चाहिए होते हैं। तो मजिस्ट्रेट के कोर्ट से फ़ोन आया था कि एक प्रिजन वैन चाहिए और कुछ प्रिजन ऑफिसर्स की ज़रूरत है। And within 2 minutes the governor was wondering whether that could be a hoax. तो बच्चों फिर से गवर्नर के मन में डाउट आ जाता है। अब फिर से वो सोचते हैं कि क्या सच में ये फ़ोन रियल है, क्या सच में मजिस्ट्रेट के कोर्ट से फ़ोन आया है या फिर ये भी कोई होएक्स था। होएक्स कहते हैं किसी भी तरह का धोखा, किसी भी तरह की चालाकी। तो वो सोचते हैं कि क्या सच में एक्चुअल में रियल कॉल है या फिर ये भी एक फेक कॉल है, ये भी इवेंट्स का कोई प्लान है। He told himself not to be so silly. तो उनके मन में फिर से डाउट आता है, लेकिन फिर वो सोचते हैं कि नहीं, उन्हें इतना सिली भी नहीं होना चाहिए, इतना ज़्यादा डाउट भी नहीं करना चाहिए, हर चीज़ के बारे में इतना एक्स्ट्रा प्रिकॉशन उन्हें नहीं लेना चाहिए। His imagination was beginning to run riot. तो वो सोचते हैं कि वो कुछ ज़्यादा ही सोच रहे हैं, कुछ ज़्यादा ही वो टेंशन में है, इसीलिए वो हर चीज़ के बारे में उल्टा ही सोच रहे हैं, नेगेटिव ही सोच रहे हैं। तो वो सोचते हैं कि उनकी जो इमेजिनेशन है अब वो कुछ ज़्यादा ही रॉयट हो रही है, ज़्यादा ही मतलब हम कह सकते हैं वाइल्ड हो रही है, ज़्यादा ही ब्रॉड हो रही है, हर चीज़ का, का वो नेगेटिव एस्पेक्ट ही देख रहे हैं, हर चीज़ के बारे में वो इतना नेगेटिव सोच रहे हैं, नेगेटिव उनकी इमेजिनेशन अब हो चुकी है। Evans for the first quarter of an hour, Stephens had doubtfully peered through the peephole at intervals of 1 minute or so, and after that every 2 minutes at 10:45 a.m. तो बच्चों अब सेल में इवेंस और मैकलेरी दो ही जने थे और जो मैकलेरी हैं ये भी रियल नहीं है, ये भी एक फेक मैकलेरी है और ये इवेंस का ही फ्रेंड है जो कि इवेंस को, इवेंस के प्लान में इन्वॉल्व है, इवेंस को यहाँ से भागने में हेल्प करने के लिए यहाँ आया है। अब वो दोनों सेल में अकेले हैं। जो स्टीफन्स था उसको इवेंस ने एक प्लान के, अ, द्वारा ही अपनी सेल से बाहर भेज दिया था। तो स्टीफन्स को भी जैक्सन ने ऑर्डर दिया था कि तुम बाहर हो लेकिन तुम्हें पीप होल में से नज़र बना के रखनी है। पीप होल बच्चों हमने पढ़ा था पहले, जो कि गेट पे बना होता है छोटा सा होल जिसके द्वारा हम अंदर का देख सकते हैं अंदर क्या हो रहा है। तो स्टीफन्स की ड्यूटी थी कि बाहर बैठे हुए भी वो बार बार जाएगा और पीप होल में से चेक करेगा कि अंदर सारी चीज़ें ठीक है ना। तो जो पहला क्वार्टर था, क्वार्टर ऑफ एन आवर हमने पढ़ा था अभी, क्वार्टर होता है 1/4, तो आवर का क्वार्टर होता है 15 मिनट। तो स्टार्टिंग के जो 15 मिनट थे एग्जाम स्टार्ट होने के बाद, तब तो स्टीफेंस क्या कर रहा था, बहुत ही ड्यूटीफुली काम कर रहा था, बहुत अच्छे से अपनी ड्यूटी परफॉर्म कर रहा था और बार-बार वो पीप होल तक जाता और अंदर जाके देखता कि अंदर क्या हो रहा है 1 मिनट के इंटरवल पे, यानी कि हर एक एक मिनट से वो उठता जाता और देखता पीप होल में से कि अंदर क्या हो रहा है, सारी चीज़ें ठीक है ना। लेकिन उसके बाद क्या हुआ, वो दो-दो मिनट के गैप पे जाने लग गया, यानी कि स्टार्टिंग के 15 मिनट तो बहुत ही ड्यूटीफुली काम कर रहा था, हर मिनट उठता जाता चेक करता पीप होल में से, लेकिन उसके बाद उसने अपना इंटरवल बढ़ा दिया था। अब वो दो-दो मिनट के गैप पे जा रहा था और अंदर क्या हो रहा है उस सबको वो चेक कर रहा था। और अब टाइम क्या हो जाता है, 10:45 ए एम का टाइम हो जाता है। Everything was still all right as he looked through the peephole once more. तो वापस वो जाता है, 2 मिनट के इंटरवल पे वो जाता है और इस बार जब वो चेक करता है पीप होल में से अंदर क्या हो रहा है सेल में, जब वो देखता है तो वो देखता है कि अभी भी सारी चीज़ें बिल्कुल ठीक हैं, जैसे पहले थी वैसे ही अब है, सारी चीज़ें बिल्कुल परफेक्टली ऑल राइट है। It took 4 और 5 सेकेंड्स, नो मोर। और एक बार देखने में उसको कितना समय लगता था, वो 4 या 5 सेकेंड्स के लिए अंदर देखता था, इससे ज़्यादा वो अंदर नहीं देखता था। What was the point? तो अब स्टीफन सोच रहा है अपने मन में किस तरह से बार-बार चेक करने का क्या पॉइंट है, क्या मतलब है, क्या हो रहा है कि मैं बार-बार उठ के चेक कर रहा हूँ, इसका क्या फ़ायदा। It was always more और लेस द सेम। वो सोच रहा है कि अंदर की जो चीज़ें हैं, अंदर जो सीन है, जो, अ, मैकलेरी और इवेंस बैठे हैं वो बिल्कुल सेम ही तो बैठे हैं जैसा वो हमेशा होते हैं। मैं जितनी बार भी देखता हूँ पहले की तरह ही बिल्कुल सेम पोजीशन में सेम जगह वो लोग बैठे हैं, कुछ चेंज ही नहीं है। तो इस तरह मैं बार-बार देखने जाऊँ उसका क्या फ़ायदा है। Evans, his pen between his lips, sat staring straight in front of him towards the door, seeking, it seemed, some sorely needed inspiration from somewhere. तो जितनी बार भी स्टीफन जाता था पीप होल में से अंदर देखता था तो हर बार क्या पाता था कि इवेंस कैसे बैठा हुआ है, उसने अपना पेन पकड़ रखा है कहाँ, अपने दोनों लिप्स के बीच में। तो उसको क्वेश्चन पेपर में ज़्यादा अच्छे से आ नहीं रहा, उसको ज़्यादा आंसर आते नहीं हैं, तो वो लिखने की बजाय अभी तक सोच रहा है क्या लिखूं, वो आंसर याद करने की कोशिश कर रहा है और अपना पेन वो पकड़ के बैठा हुआ है, पेन उसने अपने लिप्स के बीच में रख रखा है और वो बिल्कुल स्ट्रेट होके बैठा हुआ है और वो स्टेयर कर रहा है, लगातार देख रहा है अपने सामने, और उसके सामने क्या है, डोर है, तो वो डोर के सामने स्टेयर कर रहा है, डोर के सामने लगातार वो देख रहा है।
और ऐसा लगता है कि वो लगातार एक जगह देख के क्या कर रहा है, वो ट्राई कर रहा है सीख तलाश करने की कि उसे कहीं से कुछ इंस्पिरेशन मिल जाए, कहीं से कोई प्रेरणा आ जाए कि उसको सारे आंसर्स याद आ जाएं। यानी कि वो क्वेश्चन उस पेपर उसके लिए बहुत टफ है, उसे आ नहीं रहा कुछ भी, तो वो बस एक जगह स्टेयर कर रहा है। और स्टीफेंस को ऐसा लगा कि इस तरह, ये इस तरह से स्टेयर कर रहा है, ये चाहता है कि कहीं से कुछ क्लू मिल जाए, कहीं से कुछ इंस्पिरेशन इसे मिल जाए ताकि इसको सारे आंसर जल्दी से याद आ जाए। तो ऐसा उसे लग रहा था कि ऐसी इंस्पिरेशन जिसकी इसको सोरली यानी बहुत ज़्यादा आवश्यकता है इस पेपर को सॉल्व करने के लिए, ऐसी इंस्पिरेशन इसे चाहिए, इसीलिए ये एक तरफ ही स्टेयर कर रहा है, लगातार देख रहा है। एंड ऑपोजिट हिम मैकलेरी, तो जितनी बार भी स्टीफेंस देखता था अंदर इवेंस तो ऐसे ही उसको मिलता था, हर बार उसका पेन उसने पकड़ रखा है, लिख नहीं रहा वो, बल्कि वो एक ही जगह स्टेयर कर रहा है। और मैकलेरी उसको हर बार कैसा दिखता था, मैकलेरी इवेंस के ऑपोजिट बैठा है, उसके सामने बैठा था। Seated slightly askew from the table now, और मैकलेरी किस तरह से बैठा है, वो टेबल पे थोड़ा सा स्लाइटली यानी थोड़ा सा, एस्क्यू कहते हैं टेढ़ा होके, स्लैंट होके, तो वो थोड़ा सा स्लैंट होके बैठा है, टेढ़ा होके बैठा है। His face in semi profile, तो इसीलिए उसका जो फेस है वो स्टीफेंस को पूरा नहीं दिखाई देता बल्कि सेमी प्रोफाइल दिख रहा है। सेमी प्रोफाइल जो ये साइड का फेस होता है इसे कहते हैं सेमी प्रोफाइल, यानी कि स्टीफेंस को मैकलेरी का पूरा फेस नहीं दिख रहा था, केवल साइड का फेस ही उसे दिख रहा था। His hair as Stephens had noticed earlier, और जो मैकलेरी था उसके बाल कैसे थे, और उसके बाल जो थे वो स्टीफेंस ने पहले भी नोटिस किए थे, जब ये अंदर आया था तब भी स्टीफेंस ने देखा था कि इसके बाल कैसे हैं, वैसे ही बाल अब उसे मैकलेरी के दिखाई दे रहे थे। और उसके बाल कैसे थे, amateurishly clipped pretty closely to the scalp, उसके जो बाल थे वो अमेचुरसली कहते हैं अकुशल, यानी कि परफेक्टली, जो चीज़ परफेक्ट ना हो, ना हो तो बहुत ही इम्परफेक्ट तरीके से उसके बाल जो थे वो कट किए हुए थे। और वो कैसे थे, उसका जो स्कैल्प होता है, स्कैल्प कहते हैं बच्चों जो हमारा हेड होता है उसकी जो स्किन होती है उसे स्कल्प कहते हैं। तो उसका जो स्कल्प था उसके बिल्कुल पास तक उसके बाल काटे हुए थे, यानी कि बहुत ही छोटे उसके बाल काटे हुए थे, इतने छोटे कि उसका स्कल्प तक दिखाई दे रहा था, ऐसे उसके बाल कट काटे हुए थे। और उसकी जो आईज थी behind the pebble lenses peering short sightedly at the church time, और उसकी जो आईज थी वो कैसी थी, हमने पढ़ा था कि इसने चश्मा लगा रखा था, तो उसके चश्मे के जो लेंसेज थे वो कैसे थे, पेबल यानी काफ़ी मोटे मोटे लेंसेज थे, जैसे पत्थर होता है इस तरह के उसके लेंसेज थे। तो उन लेंसेज में से वो अपनी आंखों से क्या देख रहा था, द चर्च टाइम. हमने पढ़ा था पहले ये एक न्यूज़पेपर था ये जिसका जो करंट एडिशन था ये लेके आया था, तो उस पेपर को वो देख रहा था कैसे, शॉर्ट साइटेडली यानी बिल्कुल पास से। तो वो बैठा हुआ है और उसके पास में पेपर है द चर्च टाइम, उसको वो बिल्कुल पास से देख रहा है, चश्मा उसने लगा रखा है और पेपर वो देख रहा है।
His right index finger hooked beneath the narrow clerical collar. और उसके जो राइट हैंड के इंडेक्स फिंगर है वो इंडेक्स फिंगर्स उसने कहाँ लगा रखी है, जो उसका क्लरिकल कॉलर है वहाँ उसने लगा रखी है। क्लेरिकल कॉलर बच्चों आप यहाँ फोटो में देख सकते हैं, ये इस तरह का जो कॉलर होता है, जितने भी पार्सन्स होते हैं, मिनिस्टर जो होते हैं, चर्च में जो ड्यूटी देते हैं, वो इसी तरह की ड्रेस पहनते हैं। उनका जो कॉलर होता है शर्ट का वो ऐसा ही होता है, इसे कहते हैं क्लेरिकल कॉलर। तो उसकी जो राइट हैंड की इंडेक्स फिंगर थी वो उसने अपने कॉलर के अंदर लगा रखी थी। And the fingers of the left hand, the nails meticulously manicured, slowly stroking the short black beard. और जो उसका लेफ्ट हैंड था वो दिखाई दे रहा था, जो लेफ्ट हैंड के जो नेल्स थे वो बहुत ही मेटिकुलसली यानी बहुत ही बारीकी से मैनिक्योर किए गए थे। मैनिक्योर यानी साफ, यानी कि बहुत ज़्यादा साफ थे, बहुत बारीकी से उसने अपने नेल्स क्लीन कर रखे थे। और वो क्या कर रहा था अपने लेफ्ट हैंड से, उसकी जो ब्लैक बियर्ड थी, जो ब्लैक कलर की उसकी दाढ़ी थी, उसे वो बहुत धीरे धीरे से स्ट्रोक कर रहा था, यानी कि अपनी दाढ़ी को वो हिला रहा था, दाढ़ी पे उसने हाथ रख रखा था। इस तरह से मैकलेरी वहां पर बैठा हुआ था ऑपोजिट इवेंट्स के। At 10:50 a.m., the receiver crackled to life and the governor realized he had almost forgotten Evans for a few minutes. तो बच्चों अब टाइम हो चुका है 10:50 और फिर से जो रिसीवर है जो कि गवर्नर के रूम में लगा है, जहाँ से वो सारी बातें सुन रहा है, सेल में क्या हो रहा है, तो रिसीवर में से फिर से आवाज़ आती है। क्रैक टू लाइफ यानी फिर से रिसीवर जीवित हो जाता है, फिर से रिसीवर में से आवाज़ें आने लगती है। और इस बार जब आवाज़ आती है तो गवर्नर रियलाइज़ करते हैं कि वो तो इवेंट्स के बारे में भूल ही चुके थे कुछ मिनट्स के लिए, यानी कुछ मिनट से रिसीवर में बिल्कुल आवाज़ नहीं आ रही थी, सेल में कोई बातें नहीं हो रही थी। तो गवर्नर अचानक से रियलाइज़ करते हैं कि लास्ट कुछ मिनट उन्होंने इवेंट्स पे ध्यान ही नहीं दिया, उन्हें पता ही नहीं कि लास्ट, लास्ट कुछ मिनट से सेल में क्या हो रहा है। Evans please sir a whisper. तो इस बार जो आवाज़ आती है, जो गवर्नर सुनते हैं, तो क्या आवाज़ आती है? इवेंट्स की आवाज़ आती है। और इवेंट्स यानी बहुत धीरे से कह रहा है please sir, Evans please sir louder. अब सेकंड बार उसकी आवाज़ थोड़ी सी तेज हो जाती है, अब वो तेज आवाज़ में कह रहा है please sir. Evans would you mind if I put a blanket round my shoulder sir, it's a bit parky in here isn't it. Silence. तो इवेंट्स क्या कहता है मैकलेरी से, वो मैकलेरी से एक रिक्वेस्ट कर रहा है, वो कह रहा है कि यहाँ पे बहुत ज़्यादा पार्की यानी ठंड है, सेल में बहुत ज़्यादा ठंड है, तो अगर मैं जो ब्लैंकेट है, मैं ब्लैंकेट लेना चाहता हूँ, ब्लैंकेट को मैं अपने शोल्डर्स पर अच्छे से लपेटना चाहता हूँ, अगर आप माइंड ना कहो, करो, अगर आप परमिशन दो तो क्या मैं ब्लैंकेट ले सकता हूँ, ब्लैंकेट अपने शोल्डर्स पर डाल सकता हूँ, क्योंकि यहाँ पे बहुत ज़्यादा ठंड है। इसके बाद वहाँ पे फिर से साइलेंस, शांति हो जाती है।
Evans, there is one on my bunk there sir. तो उसके बाद इवेंस कहता है कि ब्लैंकेट यहीं पर रखा है, जो मेरा बंक है, मेरा बेड है, वहाँ पर एक ब्लैंकेट रखा है, अगर आप परमिशन दो तो वो ब्लैंकेट मैं बेड पे से उठा लूँ और अपने शोल्डर्स पर डाल लूँ, क्योंकि यहाँ पे बहुत ठंड है। McLeary be quick about it. तो मैकलेरी परमिशन दे देता है, वो कहता है ठीक है लेकिन जल्दी से कर लो, इस काम में टाइम मत लगाना, जल्दी से उठो, ब्लैंकेट लो और फिर से अपनी सीट पर आकर बैठ जाओ। और इसके बाद फिर से वहाँ पर शांति हो जाती है। तो बच्चों जो ब्लैंकेट है जो इवेंस ने लिया है ये भी ठंड की वजह से नहीं लिया है, बल्कि ये भी उसके प्लान का एक पार्ट है। उसको ब्लैंकेट की ज़रूरत थी क्योंकि अब वो कुछ ऐसा करना चाहता है जो कि वो किसी को दिखाना नहीं चाहता, इसलिए वो ब्लैंकेट ओढ़ के अब बैठ गया है। और मैकलेरी को तो पता है इस प्लान के बारे में, इसलिए उसने भी परमिशन दे दी इवेंस को कि वो उठे और ब्लैंकेट को लेके अपने ऊपर लपेट के बैठ जाए। तो बच्चों इवेंस बिल्कुल अपने प्लान के अकॉर्डिंग वर्क कर रहा है। बहुत सारे फ्रेंड्स हैं उसके जो कि इस प्लान में उसको हेल्प कर रहे हैं, आगे से आगे सारी इंफॉर्मेशन उस तक पहुंच रही है। गवर्नर के माइंड में बहुत सारे डाउट्स हैं, बहुत एक्स्ट्रा प्रिकॉशन वो ले रहे हैं, इसके बावजूद भी उनको बिल्कुल आइडिया तक नहीं है कि इवेंस ऑलरेडी एक प्लान को वर्कआउट कर रहा है। तो बच्चों फाइनली इवेंस क्या अपने इस प्लान में सक्सेसफुल हो पाता है, आगे क्या होता है हम जानेंगे जब हम चैप्टर कंटिन्यू करेंगे। See you in the next video. Thank you.